हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम IGNOU के Assignment के बारे में बात करने वाले हैं। IGNOU का Assignment जमा करने का लास्ट डेट 30 सितंबर 2022 को रखा गया था। आज इसका लास्ट डेट है, आज उसका टाइमलाइन खत्म हो रहा है और जो ये Assignment जमा हो रहे हैं जनवरी 2022 सेशन के Assignment जमा हो रहे हैं। दोस्तों, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिन्होंने बनाकर पहले ही अपना जमा कर दिया होगा या आज जाकर जमा करने वाले होंगे, और बहुत सारे स्टडी सेंटर ऐसे हैं जिन्होंने अपना लास्ट डेट को आगे एक्सटेंड कर दिया है, बढ़ा दिया है, जिसके कारण से उनके पास टाइम है कि वो बाद में भी जाके जमा कर सकते हैं। पर वहीं पे कुछ ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिनको अभी तक अपडेट ही नहीं होगा कि Assignment भी बनाना है, या फिर अपडेट है भी तो बनाना नहीं चाहते, कुछ रीज़न होंगे उनके, ठीक है। तो एक स्टूडेंट यहीं पर पूछता है कि सर क्या Assignment बनाना ज़रूरी है, अगर Assignment ना बनाओ तो उसका इंपैक्ट क्या रहेगा, उसके बारे में आज की इस वीडियो के अंदर में बात करेंगे। नॉर्मल सा सिंपल सा क्वेश्चन है कि अगर मैंने Assignment बनाया नहीं तो उसका इंपैक्ट क्या है, क्या Assignment बनाना ज़रूरी है। तो दोस्तों कुछ होना नहीं है, कंपलसरी नहीं है IGNOU के अंदर में कि Assignment बनाओ ही बनाओ, कोई गन पॉइंट पे आपको रख के बनवा नहीं रहा IGNOU के अंदर में। पर इसका जो इम्पैक्ट है कहीं नहीं पड़ता, सिर्फ आपके जो मार्कशीट होती है फाइनल मार्कशीट उसके ऊपर में पड़ता है, जो फाइनल नंबर आएंगे आपके ना उसके ऊपर में पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल सपोज करो कोई लड़का एमए कर रहा है, ठीक है, एमए के अंदर में उसने Exam दिया पर Assignment उसने सबमिट नहीं किया। एक Assignment, एक सब्जेक्ट के जो Assignment होते हैं वो 100 नंबर के होते हैं, 100 में से मान लो उसको 40 ही नंबर मिलने थे, ठीक है, पर वो नहीं मिले, ठीक है। अब 40 नंबर की वैल्यू तब आपको समझ में आएगी जब आपका एमए का Result निकला और एमए के Result में आपके 49% मार्क्स आए, ठीक है, और आप चाहते हो कि पीएचडी करना चाहते हो, net क्लियर करना चाहते हो, ठीक है। अब net के लिए क्या होता है कि आपको एटलीस्ट 50% नंबर चाहिए, ठीक है, पर 50% है नहीं क्योंकि आपका 1% से रह गया, क्योंकि आपका 49% ही है, और अगर आपने Assignment जमा किया होता तो वो 1% वहाँ पर बनता, ठीक है। तो IGNOU के अंदर में Assignment मतलब एक तरह से मान लो वरदान की तरह होता है, जिनको नंबर चाहिए, ठीक है, जिनको अपने नंबर को बूस्ट करना है तो उसके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है, ठीक है। आपके नंबर को बूस्ट करने का काम करता है जिससे आपके अच्छे नंबर बन सकें और आगे का जो भी आप चुनना चाहते हो करियर उसके अंदर में ईजिली जा सको, ठीक है। अगर जो भी स्टूडेंट्स हैं जो Assignment जमा नहीं कर रहे तो ऐसा नहीं है कि कुछ उसका इंपैक्ट पड़ेगा, आपका Result नहीं निकलेगा, सब कुछ होता है, ठीक है। वहाँ पर Assignment में आपको एब्सेंट दिखा दिया जाएगा, Assignment कोई ज़बरदस्ती नहीं बनवाया जाता, पर Assignment का फ़ायदा यह है कि जो आपके नंबर होते हैं, फाइनल नंबर होते हैं, उसके अंदर में बूस्ट मिलता है, उसको देखने में मतलब थोड़ा सा ये लगता है कि हाँ चलो नंबर बढ़ गए, ठीक है, क्योंकि Assignment के नंबर ऐड होते हैं आपके Exam के अंदर में। फॉर एग्जाम्पल आप इस तरह से समझ सकते हो, जब हम बारहवीं में थे, स्कूल लाइफ में थे, तो स्कूल में क्या होता था, अटेंडेंस के 5 नंबर मिलते थे, कॉपियों के 5 नंबर मिलते थे, बिहेवियर के 5 नंबर मिलते थे और पर सब्जेक्ट जोड़े जाते थे। ऑलमोस्ट 30 नंबर टीचर के हाथ में होता था पर सब्जेक्ट देने का, ठीक है। अगर हिंदी का टीचर उसके हाथ में 30 नंबर, बाकी जो टीचर उसके हाथ में 30 नंबर, जो पेपर में लिख कर आओगे सिर्फ 70 नंबर मिलता था उसके, ठीक है। 30 नंबर अलग अलग एक्टिविटीज़ के हिसाब से मिलते थे। अगर किसी का अटेंडेंस पूरा है, ठीक है, मतलब वो उसका जो जो मतलब जितने नंबर मिलने चाहिए अटेंडेंस के हिसाब से वो अगर पूरा है, तो पाँच नंबर तो उसको फ्री में ही बढ़ गए, ठीक है। तो वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता था। और जो स्टूडेंट्स कई बार होते थे ना कि रह गए फर्स्ट सेकंड थर्ड आने से, तो उनका एक रीज़न ये रह जाता था कि मैंने पेपर तो बहुत अच्छा करके आया, पेपर में तो मेरे सत्तर में से सत्तर आ रहे हैं, पर बाकी जो तीस नंबर है वो मेरे नहीं आए, ठीक है। तो वो वहाँ पर पंगा हो जाता है और वो बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो ऐसा सोच रहे हैं कि यार Assignment बनाना क्या ज़रूरी है, छोड़ो यार कभी और देख लेंगे, Assignment के बिना भी चल जाएगा, ठीक है, तो वो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार ज़रूर Assignment बना लें। अगर वो नहीं बना सकते हैं तो किसी की हेल्प ले लें, ठीक है, पर बना लें Assignment, ठीक है, किसी तरीके से देख वेख के भी कहीं से बना लें। अगर Assignment आप जमा करते हो तो फ़ायदा ये रहेगा कि आपको नंबर मिलेगा, अच्छा नंबर मिलेगा और आप अच्छे से नंबर आगे जो भी आपने सोच रखा है कि ये करना है उसके अंदर में हेल्प हो जाएगी आपकी, ठीक है। तो ये रहता है नॉर्मली अपडेट है। एक स्टूडेंट ऐसी पूछ रहा था तो मुझे लगा बताना जरूरी है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स की ऐसी मेंटेलिटी होती है कि चलो यार क्या बनाना, छोड़ो हटाओ। तो ये चीज़ें हैं, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है Assignment, ठीक है, IGNOU के अंदर में। तो फ्रेंड्स अगर कोई भी और भी इससे रिलेटेड जानकारी चाहिए, IGNOU से रिलेटेड कोई भी आपको अपडेट चाहिए, जानकारी चाहिए, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। डिस्क्रिप्शन के अंदर में सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक्स दिए हुए हैं, ठीक है। और भी इस तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आपको टाइम टू टाइम इस तरह की वीडियोज़ मिलती रहेंगी। Bye bye, take care, all the best.